नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियूज में तो चलिए बिहार की दस प्रमुक बड़ी खबरों के बारे में जानते हैं तो खबरों की और रुख करने से पहले एक नजर हेडलाइन्स पर बिहार इंटर का रिजल्ट जारी इन जीलों की लड़गियों ने किया टॉप यहां देखे सभी सब्जेक्ट के टॉपर्स की लिस्ट होली में बढ़ गया बिजली का दाम होली से पहले लोगों को लगा करेंट का जटका बिहार के लोगों को सियम नितीस का तौफा नेचर सफारी और आठ सीटर रोपय का किया उदगाटन आईजी आएमेस में बहाली प्रक्रिया के अंदर गड़बडी हाइकोट ने सहायक प्रोफेसर के नियुक्ति रद की बिहार विधानसभा अध्यक्ष विजाईकुमार सीना की अध्यक्षता में समितियों के सभापती की हुई बैठक सावधान बिहार में बढ़ा कोरोना का खौफ होली से पहले केंदर सरकार ने जरूरी कदम उठाने का दिया निर्देश छे साल बाद जेल से बाहर आकर होली मनाएंगे विधायक अमर्जित कुस्वाहा पटना हाइकोट से मिली जमानत उत्पादन वितरन समारों में सामिल हुए मंत्री सुमीत सिंग आधिवासियों को बाटा बतक वक्री और बटेर पान बेचने वाले की बेटी बनी बिहार टौपर गरीब पिता की आखों से निकले आसू बोले बेटी का हर सपना पूरा करेंगे चाय बेचने वाले की बेटी बनी टौपर नंदनी ने पिता का नाम किया रोसन बोली डियम बनना चाहती हूँ अब खबरेव इस्तार से जी हां सुक्रुवार को बिहार बोड के इंटर का रिजल्ट आ गया है बिहार विद्दाले परिक्षा समीती ने बारवी का रिजल्ट जारी कर दिया है इंटर परिक्षा में 10,45,950 बच्चे पास हुए है आर्स, कॉमर्स और साइन्स तीनों संकायों में लड़कियों ने बाजी मारी है बोड के अध्यक्ष आनंद किसोर और सिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने संयुक्त रूप से प्रेस कॉन्फरेंस कर टॉपर्स की लिस्ट भी जारी की है सुक्रवार को बिहार विदाले परिक्षा समीती ने बारवी का रिजल्ट जारी कर दिया है इस बार आर्स में 77,99% कॉमर्स में 91,48% और साइन्स में 76,28% चात्र चात्राओं ने पास किया है इंटर परिक्षा में 10,45,950 बच्चे पास हुए है आर्स कॉमर्स और साइन्स तीनों संकायों में लड़कियों ने बाजी मारी है आर्स में मधुभारती, कॉमर्स में सुगंदा कुमारी और साइन्स में सोनाली कुमारी टॉपर रही है आर्स में मधुभारती के साथ सिमुलतला आवासिय विद्दाले के कैलास कुमार ने भी टॉप किया है। आर्स में मधुभारती के साथ सिमुलतला ने भी टॉप किया है। आर्स में मधुभारती के साथ सिमुलतला ने भी टॉप किया है। साथ बिहार ने 42.86 परतिसत और नौर्थ बिहार ने 27.71 परतिसत का नुकसान भी दिखाया था। सुक्रवार को अंतराष्टिय परियाटन केंद्र राजगीर में नवनिर्मित आठ सीट वाले रोपे और नेचर सफारी का उदगाटन मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने किया। उन्होंने नेचर सफारी में बने ग्लास ब्रीज का भी मुवायना किया। जंगदाजी, सूटिंग रेंज, सहित अनेक रोमांचक स्पॉर्ट लगभग तयार हो चुका है। इस सफारी के कैम्प एरिया में प्री हट, वुडेन हट, बॉम्बू हट, मुड हट, हाउस आदी के बनाये जाने से यहाब बेहद रमनिया हो गया है। जिसमें परियटक पेंगेस्ट बनकर भी इसमें कुछ दिन बिता सकेंगे, जबकि इसमें भी एक छोटा सब बटरफलाई पार्क का निमान किया जा रहा है। पटना के इंद्रागांधी आयरविज्यान संक्स्थान में बहाली प्रक्रिया के अंदर गड़बड़ी पाई गई है। नियुक्त करने पर विचार करने के लिए तीन महिने का वक्त दिया है। साल 2018 में और्थो विभाग के अंदर चार असिस्टन प्रोफेसरों के नियुक्ती के लिए विज्यापन निकाला गया था। तीन पद सामाइन और एक सी के लिए अरक्षित था। पहले से ही एड हॉक पर संगस्थान में काम कर रहे थे। उन्होंने भी आवेदन किया लेकिन अंतिम चैन सुची में उनका नाम वेटिंग लिस्ट के अंदर आया। इसके बाद उन्होंने पटना हाई कोट का दरवाजा खटखटाया था। इसके बाद बहाल हुए सहायक प्रोफेसर डॉक्टर चंदन कुमार की नियुक्ती को रद करने का आदेश दिया गया है। सुक्रवार को विहार विधानसभा की समितियों के सभाफती के साथ एक बैठक की आयोजित की गई। अफाक आलम अरुना देवी एवंग विहार विधानसभा के सचीव राजकुमार सिंग सामिल हुए। इसकी समितियों के बैठक में विहार विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिंगा ने कहा कि सत्र में नहीं होने के दौरान ये समितियां मिनी विधानसभा की तरह काम कर दी है। समितियों के प्रभाव रूप से क्रियासिल रहने पर ना किवल विधाय का बलकि कारेपाली का भी अपने उतरदायत को सही डंग से निवा सकेगी जिससे अधिक से अधिक जनहीत का कारे हो सकेगा जिससे बिहार विधानसभा की गरिमा बढ़ेगी और जनता के बीच सकारात प्रत्मक संदेश भी जायेगा जनता ने जिस विश्वास के साथ हमें चुना है उस पर खरा उतरने की हम पोसिस अमेशा करेंगे। बिहार के मुईक सजीव को पत्र लिखकर होली सब एबारात इद उल फितर सहित अन परुतेवहार में जरूरी कदम उठाने का निर्देश दिया है। लिखा है कि वो आने वाले तयोहारों को लेकर सक्त कदम उठाये। केंद्रियक ग्रिहा सचीव ने लिखा है कि आने माले दिनों में खोली सब एबारात इद उल फितर जैसे बड़े तयोहार आ रहे हैं जिन में बड़ी संख्या में लोग घरों से बाहर निकलते हैं। कोरोना वाइरस संक्रमन का खत्रा सामाइन से कई गुना जादा हो सकता है लिहाजा सरकारों द्वारा सक्त से सक्त कदम उठाये जाने की जरूरत है। हत्याकाण के मामले में कई दिनों से जेल में बंद विदायक अमर्जित कुसवाहा इस पार की होली सांदाथ तरीके से मनाने वाले हैं। जिरादे के भागपा माले विधायक, अमर्चित कुसवाहा को पटना हाईकोट ने जमानत दे दिया है, कुसवाहा कल ही जेल से बाहर आ सकते हैं, खोली से पहले बेल मिलने पर कुसवाहा के समर्धकों और उनके परिवार के बीच खुसी की लहर है, गौर्तलबो की सिवान की जिरादे सीट से भागपा माले के विधायक अमर्जित कुसवाहा फिलाल जेल में बंद थे लेकिन शुकरवार को उन्हें पठणा उच न्याइले से हत्यकान के मामले में जमानत मिल गई आना जाराय की आज विधायक अमर्जित कुसवाहा जेल से बाहर आ सकते हैं। आपको बता दे की MLA अमर्जित कुसवाहा 2015 विधानसभा चुनामे नॉमिनेशन के दिन ही गिराफ्तार हुए थे। के बीच कुदाल, खुर्पी, बतक, बकरी, बटेर, सुवर, चुज्जा, सहित, अन, क्रिसी संबंदित, समागरियों का वितरन किया। क्रिसक विध्यानिक वार्तालाप सा उत्पादन वितरन समारों में मंत्री सुमित सिंग ने कहा कि आज करिब 6 वर्चों के बाद पुना इ इस बार आर्स, कॉमर्स और साइंस तीनो संकायों में लड़कियों ने बाजी मारी है, लड़कों को पचारते हुए बेटियों ने अपने मा बाप का नाम रोसन कर दिया है। सिवानी को बढ़ाई देने वालों का ताता लगा है, सिवानी की पिता संजै प्रसाद और्फ मुन्ना एक पान दुकानदार है, जबकि मा अनिता देवी ग्रिहीनी है, इन दोनों ने दिन रात मेहनत कर अपनी बेटी को पढ़ाया है, सुक्रवार को जैसे ही इन्होंने सु बेटी को और अच्छे से संगस्तान में पढ़ने के लिए भेजेंगे, वहाँ अपनी बेटी के हर एक सपने को पूरा करेंगे, और उसकी पढ़ाई के बीच में कभी भी गरिवी को रोडा नहीं बनने देंगे, उनकी बेटी ने कड़ी मेहनत से इस मुकाम को हासिल किया है बिहार इंटर की परिक्षा में बेटों से ज़्यादा बेटियों ने अपने माता पिता का नाम रोसन किया है, बिहार की बेटियां आर्स, साइंस और कॉमर्स में टॉप बनी है, भागलपुर की रहने वाली नंदनी भारती ने आर्स में टॉप किया है, इनके बिता संकर प दिया है आर्ज, कॉमर्स और साइंस तीनो संकायों में लड़कियों ने बाजी मारी है भागलपुर की बेटी नंदनी भारती ने बिहार भर में पर्चम लहराया है टीन बी कॉलेज की छात्रा नंदनी कुमार आर्ज में सेकेंट आपर बनी है नंदनी को 500 में से 461 अंक मिले ह तो आज के सुर्कियों में बस इतना ही बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और इस्तितारों में सेयर जरूर करें धन्यवाद